हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं Sports Kop. और आज इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूं KFC Big Bash League के मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Perth Scorchers versus Melbourne Renegades के बीच में Perth के Optus Cricket स्टेडियम के अंदर 26 December को दोपहर के तीन बज के पैंतीस मिनट पर। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है Star Sports Network और हॉटस्टार पर। अगर मैं आपसे बात करता हूं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो Perth का जो मैदान है वो बल्लेबाजी करने के लिए काफी अच्छा है। बाउंड्रीज मारना आसान होता है इस मैदान पे, लेकिन बाउंस काफी अच्छा है, इस वजह से जो तेज गेंदबाज है ना वो कमाल कर सकते हैं इस मुकाबले के अंदर। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं Perth Scorchers की टीम के बारे में। तो Perth की टीम अब तक अनबीटन है इस टूर्नामेंट के अंदर, और फिर एक बार अपने होम ग्राउंड के ऊपर ये जो टीम है ना बहुत ही खतरनाक हो सकती है। पिछले मुकाबले में फिर एक बार बताया इस टीम ने कि बैटिंग कितनी शानदार है इस टीम की। जैक क्रॉली को मौका मिला पिछले मुकाबले में, उन्होंने अपने पहले मुकाबले के अंदर ही हाफ सेंचुरी मार दी, तो क्रॉली इस मुकाबले के अंदर भी कमाल करना चाहेंगे इस टीम के लिए। एरॉन हार्डी ने भी हाफ सेंचुरी मारी, नंबर तीन पे बल्लेबाजी करने आए, और एरॉन हार्डी तो इस मुकाबले में कप्तानी भी करने वाले हैं, तो उनके ऊपर और भी ज्यादा निगाहें रहेंगी। फिर इस टीम की बल्लेबाजी में लॉरी एवंस का ऑप्शन है, कॉपर कॉनॉली का ऑप्शन है, जॉश इंग्लिस का ऑप्शन है, तो बैटिंग काफी स्ट्रांग है Perth की टीम की। पर एक दिक्कत हो चुकी है, इनके कप्तान एस्टन टर्नर पूरे टूर्नामेंट से बाहर हो चुके हैं, और ये दिक्कत की बात है। टर्नर एक बहुत अच्छे कप्तान थे, बहुत अच्छे फिनिशर थे, उसके अलावा वो गेंदबाजी भी करते थे, तो ये टीम एस्टन टर्नर को मिस करेगी। लेकिन उसके अलावा भी मेरे को लगता है क्वालिटी है इस टीम के अंदर। एस्टन एगार इस टीम के ऑलराउंडर होने वाले हैं, नंबर सात पे अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलिंग भी करते हैं, तो उनके ऊपर आप निगाह बना के रखिएगा इस मुकाबले में। और जो इस टीम की तेज गेंदबाजी है ना भाई, देख कर मजा आता है। आपके लिए जेसन बेरेंडॉफ को पिछले मुकाबले के अंदर भी चार विकेट मिले, ये उनका होम ग्राउंड है, फिर अच्छा करना चाहेंगे। और बड़ी बात यह है ना कि जितने भी प्लेयर्स इस टीम की तेज गेंदबाजी में है, Perth सबका होम ग्राउंड है। लेंस मॉरिस भी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के हैं, जे रिचर्डसन भी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के हैं, एंड्रू टाई भी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के हैं, तो सबको इस मुकाबले में अच्छा करना पड़ेगा। सबको मैदान पे खेलने की आदत है, सारे के सारे क्वालिटी प्लेयर्स हैं, तो Perth की टीम गेंदबाजी के अंदर एकदम टॉप नॉच है। तो इनके लिए ओपन कर सकते हैं इस मुकाबले के अंदर जैक क्रॉली और कूपर कनॉली। नंबर तीन पे एरॉन हार्डी, नंबर चार पे जॉश इंग्लिस, नंबर पांच पे लॉरी एवंस, नंबर छह पे निक हॉब्सन, नंबर सात पे एस्टन एगार, फिर जे रिचर्डसन, एंड्रू टाई, जेसन बेरेंडॉफ और लेंस मॉरिस। तो फिर एक बार Perth के पास एक बहुत ही कमाल की टीम है और ये टीम लगातार इस मुकाबले के अंदर भी जीतना चाहेगी। अब मैं आपसे बात करता हूं Melbourne Renegades के बारे में। तो मुझे लग रहा था टूर्नामेंट से पहले इस बार काफी अच्छी टीम है रेनेगेड्स की, पर रेनेगेड्स इस साल भी बहुत ही खराब खेल रही है और अभी तक टीम एक भी मुकाबला जीत नहीं पाई। अगर मैं क्वालिटी देखता हूं ना इस टीम के अंदर, मुझे क्वालिटी दिखती भी है। पिछले मुकाबले में क्विंटन डीकॉक और जो क्लार्क ने काफी कमाल की शुरुआत भी दी इस टीम को, पर उन दोनों के आउट होने के बाद सब लोग बिखर गए। ये जो ओपनिंग पार्टनरशिप है मेरे हिसाब से बहुत ही डिस्ट्रक्टिव है और इन दोनों को इस मुकाबले के अंदर भी अच्छा करना पड़ेगा। डीकॉक और क्लार्क के ऊपर ये टीम बहुत ज्यादा रिलाई करती है। जेक फ्रेजर मगक ने काफी इंप्रेस किया है सबको, बहुत ही अच्छे युवा बल्लेबाज है, पर बड़ी बात बताऊं क्या है, उनको लंबी पारी खेलनी पड़ेगी। स्टार्ट मिलता है फिर आउट हो जाते हैं, लंबी पारी खेलनी पड़ेगी मगर्क को। पर अच्छी बात यह है कि शॉन मार्श इस मुकाबले को खेलने वाले हैं, ये उनका इस साल का पहला मुकाबला होगा। एक बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर है शॉन मार्श और मुझे लगता है उनका होम ग्राउंड भी है Perth, पहले वो Perth के लिए खेला करते थे, यहां वो अच्छा कर सकते हैं। फिर निक मेडिनसन को संभालना पड़ेगा, जॉन वेल्स को संभालना पड़ेगा, तो यहां टीम की बैटिंग थोड़ी सी टेस्ट होगी, पर ओपनर्स बड़ा पार्ट प्ले करेंगे रेनेगेड्स के लिए इस मुकाबले के अंदर भी। उसके अलावा मैं बात करता हूं, बॉलिंग बुरी नहीं है इस टीम की। आपके पास तेज गेंदबाजी में विल सदरलैंड का ऑप्शन है, केन रिचर्डसन का ऑप्शन है, फिर आपके साथ अगर मैं बात यहां पे कर लेता हूं तो आपके पास टॉम रॉजर्स भी आते हैं इस मुकाबले में खेलने के लिए। स्पिन गेंदबाजी में मुजीबुर रहमान है, एडम जैम्पा है, तो आपको ऐसी कोई कमी नहीं दिखेगी इस टीम की गेंदबाजी के अंदर। रहमान भी विकेट टेकर है, जैम्पा भी विकेट टेकर है, रिचर्डसन भी विकेट टेकर है, रॉजर्स भी विकेट टेकर है, तो यहां कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब एक चीज यहां पे दिमाग में आएगी रेनेगेड्स की कि क्या एक्स्ट्रा तेज गेंदबाज खेला है पीटर सिडल के रूप में इस पिच को देखते हुए, पर आप ड्रॉप किसको करोगे? रहमान भी ड्रॉप नहीं कर सकते, जैम्पा भी ड्रॉप नहीं कर सकते, तो मुझे लगता है इस टीम के अंदर ना केवल एक बदलाव होगा, एरॉन फिंच की जगह पे ये मुकाबला शॉन मार्श खेलेंगे। तो रेनेगेड्स के लिए ओपन कर सकते हैं क्विंटन डिकॉक और जो क्लार्क, नंबर तीन पे शॉन मार्श, नंबर चार पे जेक फ्रेजर मगर्क, नंबर पांच पे निक मेडिनसन, नंबर छह पे जॉन वेल्स, फिर Will Sutherland, Kane Richardson, Tom Rogers, Mujeebur Rahman और एडम जैम्पा। तो मेरे हिसाब से ये टीम होगी इस मुकाबले में रेनेगेड्स की। आप कमेंट करके बताएं मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी। मेरे हिसाब से तो देखो सीधी सी बात है, Perth एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है और उन्हीं का पलटा भारी रहेगा इस मुकाबले में। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी चैनल को इस तरह वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, और याद रखिएगा Sports नहीं तो कुछ नहीं।